नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। और आज हम बात करेंगे कक्षा 8 यानी क्लास एट्थ में मैथमेटिक्स यानी गणित के लिए अध्याय 3 की, जिसका शीर्षक है क्या, चतुर्भुजों को समझना। इसमें हम आज बात करेंगे प्रश्नावली 3.2 की। और ये उसमें पहला प्रश्न हमारे सामने है, क्या है कि निम्नलिखित आकृतियों में x का मान हमें ज्ञात करना है। ठीक है, x का मान हमें ज्ञात करना है, बहुत अच्छी बात है। अभी हम कर लेते हैं। देखिए दो आकृति है, एक ए वाली और एक बी वाली आकृति हमारे सामने है। ठीक, तो चलिए सबसे पहले एक काम करते हैं कि ये जो ए वाला है ना, इसको पहले हल करते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपके सामने ए वाला। अब ये ए वाली आकृति कौन सी है, ये वाली है ना, तो इसको हल करते हैं। सबसे पहले तो इसको समझ लेते हैं। देखिए इस आकृति में क्या दिया है, ये हमें 125 अंश का कोण दिया है, ये वाला कोण भी हमें 125 अंश का दिया है। ये कोण बाहर के हैं, है ना, यानी ये बाह्य कोण है। ठीक है, और ये वाला जो है हमें ज्ञात करना है x अंश वाला, कि ये कितने अंश का कोण हमारे लिए होने वाला है। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अच्छा मुझे एक बात बताइए, ये एक रैखिक युग्म कब बनेगा, नीचे वाला इस तरह से कर दूंगा तो, है ना, आपको मालूम है ना कि ये पूरा कोण जो है 360 अंश का हो गया। ठीक है, हो गया ना 360 अंश का। ठीक है, तो अब मुझे बताइए कि ये इस तरह से ये वाला जो कोण है, ये, ये भी एक लाइन है, एक रैखिक युग्म है। तो ये अगर कितने का है, 125 का है बाहर का, है ना, तो अंदर का कितने का होगा, 180 ऋण 125, है ना। ठीक है, फिक्र मत कीजिए, ये सिर्फ मैं आपको कुछ बातें हैं जो समझा रहा था इस प्रश्नावली में, जो आपके लिए समझना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, अगर 180 में से एक रैखिक युग्म में, युग्म में हम बाह्य कोण को घटा दें तो हमें अंतः कोण प्राप्त हो जाता है, इसका यही मतलब है। ठीक है, कोई बात नहीं। अब देखिए मुझे एक बात बताइएगा, ये जो पहली आकृति है क्या ये त्रिभुज नहीं है? त्रिभुज ही है ना। ठीक है, तो त्रिभुज के बारे में एक बात हम जानते हैं, आपको पता है, हम एक बात जानते हैं त्रिभुज के बारे में। क्या बात है वो कि त्रिभुज, बताइएगा मैं सही लिख रहा हूँ कि नहीं, त्रिभुज के बाह्य बाह्य कोणों का योग बराबर होता है 360 अंश। क्या ये बात सही है? त्रिभुज के बाह्य कोणों का योग 360 अंश होता है? बिल्कुल होता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब मुझे एक बात बताइए, 360 अगर होता है तो इसके अनुसार एक दे दिया हमें 125 अंश, दूसरा 125 अंश, तीसरा x है बराबर है 360 अंश के। क्या ये ठीक है? बिल्कुल ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब बताइए 125 और 125 कितने हो जाएंगे? ये हो जाएंगे 250 अंश, सही कहा मैंने। धन x बराबर 360 अंश, क्या ये ठीक है? ये भी ठीक है, चलिए वेरी गुड। अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा आप बताइए x अंश बराबर से कितना हो जाएगा? पक्षांतर कर देंगे 360 ऋण 250, यही करना पड़ेगा ना। यहाँ लिख देंगे पक्षांतर से, ये पक्षांतर से आ गया हमारे सामने, ठीक है। अब बताइए 360 में से अगर आप 250 घटा देंगे तो कितना बच जाएगा? शून्य में से शून्य गया शून्य बचेगा, छः में से पाँच गया एक बचेगा, तीन में से दो गया फिर एक बचेगा, 110 अंश। तो ये आपका x का मान हो गया, कितना? 110 अंश, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात स्पष्ट हो गई। इसके बाद में क्या दिया है, अब हमें ए वाला हमने कर लिया है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए चाहें तो। अब हम बी वाले पे आते हैं। बी वाला यानी ये वाली आकृति, ठीक है। कितनी भुजाएं हैं इसकी? एक, दो, तीन, चार, पाँच, यानी ये पंचभुज है, सही कहा ना मैंने, पंचभुज है ये। पंचभुज के बाह्य कोणों का योगफल कितना होता है आपको पता है? पंचभुज के बाह्य कोणों का योगफल 360 होता है। जितनी भी भुजाओं वाली आकृति है उसके बाह्य कोणों का जो योग है ना वो 360 ही होगा, है ना, क्योंकि आप जानते हैं ना कि एक वृत्त पूरा पूरा 360 अंश का होता है, ठीक है। तो ये बाह्य कोणों का जो योग है कितना हो जाएगा? 360 हो जाएगा पंचभुज के। तो चलिए बी वाला हल करते हैं। बी वाले की आकृति को थोड़ा ध्यान में रख लेते हैं। अब बी वाला हल करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बी। कैसे लिखेंगे? सबसे पहले हम ये लिख देंगे, हम जानते हैं, हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि, कि पंचभुज, क्या लिखेंगे? पंचभुज के बाह्य कोणों का योग बराबर होता है कितना? 360 अंश, ठीक है, ये हम जानते हैं, ठीक है। अब बाहर, बाहर के हमें कितने दिए हैं मुझे बताइए। बाहर का देखिए, एक तो ये 70 दिया है, ठीक है, एक कोण 70 दिया है, ठीक है। दूसरा कोण x है जो हमें ज्ञात करना है, ठीक है, हम ज्ञात कर लेंगे। अच्छा ये देखिए, ये भी एक रैखिक युग्म होगा ना, मेरे साथ बताइए, ये एक रैखिक युग्म होगा, तो ये कितना है अंदर का? 90 अंश, तो बाहर का कितना हो जाएगा? 180 ऋण 90, मतलब ये भी 90 हो गया।
स्पष्ट है? तो एक सत्तर, एक एक्स, एक नब्बे दे दिया, दूसरा साठ दिया है, अब ये तीसरा ये भी नब्बे हो जाएगा, हो जाएगा ना, क्योंकि ये भी एक रैखिक युग्म है, ये नब्बे है, ये भी नब्बे है, ये भी नब्बे है, ठीक है। चलिए ठीक है, तो अब हमें पांचों कोण, चार कोण पता चल गए, पांचवा तो एक्स है, हमें निकालना है। तो अब हम क्या करेंगे, सभी का योग 360 है ना, तो इसका सभी का योग कर देंगे, नब्बे धन दो नब्बे थे ना, नब्बे, फिर और कितने दिए हैं, साठ और सत्तर है ना, धन साठ धन सत्तर धन एक्स बराबर तीन सौ साठ अंश। ठीक है, हो गया ये। चलिए अब आगे इनको जोड़ देते हैं, नब्बे नब्बे कितने हो गए, एक सौ अस्सी अंश धन सात और छः तेरह, यानी ये हो गए एक सौ तीस अंश धन एक्स बराबर तीन सौ साठ अंश। ठीक है, एक सौ अस्सी और एक सौ तीस कितने हो जाएंगे मुझे बताइए, शून्य आठ और तीन ग्यारह का एक हासिल एक, एक और एक दो और एक तीन, तीन सौ दस अंश। ठीक है, तीन सौ दस अंश बराबर तीन सौ साठ अंश, धन एक्स भी है, हमें नहीं भूलना है। तो इसीलिए x बराबर से क्या हो जाएगा, तीन सौ साठ अंश ऋण तीन सौ दस अंश, है ना। तो ये x का मान जो है हमें कितना मिल गया, तीन सौ साठ में से तीन सौ दस चले गए तो पचास अंश। ठीक है, तो ये वाला जो हमारा उत्तर है ये आ गया पचास अंश। स्पष्ट है, अच्छे से समझ में आया होगा आपको, है ना। अब देखिए, अब हमें आगे बढ़ना है और आगे बढ़ते हुए अब हम बात करेंगे प्रश्न क्रमांक दो की। क्या है प्रश्न क्रमांक दो? प्रश्न क्रमांक दो में हमारे सामने दिया है, एक समबहुभुज के प्रत्येक बाह्य कोण की माप ज्ञात कीजिए जिसकी ए नौ भुजाएं हैं और बी पंद्रह भुजाएं हों। ठीक है, अब देखिए बहुत सरल है। कैसे सरल है? एक समबहुभुज हमें ज्ञात करना है जिसकी सारी भुजाएं समान हैं, है ना। प्रत्येक बाह्य कोण की माप हमें उसकी ज्ञात करनी है। अब भुजाएं अगर समान हो ना तो प्रत्येक कोण ज्ञात करना बहुत सरल हो जाता है। कैसे? प्रत्येक कोण की माप मैं अभी आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो ए वाला ही हल कर लेते हैं। ठीक है, ए वाला कैसे हल करेंगे? जैसे सबसे पहले हम लिख देंगे नौ भुजाएं बोला है ना, तो यहाँ पे लिख दीजिए कि माना भुजाएं, भुजाएं, है ना, प्रत्येक मतलब बाह्य कोण की माप जो है वो हमें ज्ञात करनी है। तो मान लेते हैं कि भुजाओं की संख्या कितनी होती है, एन होती है। ठीक है, और हम ये जानते हैं कि जो बहुभुज होता है हमारा, क्या होता है, बहुभुज होता है ना, इसके बाह्य जो कोण होते हैं, बाह्य कोण होते हैं, बाह्य कोणों का जो योगफल है, का जो योग है, वो कितना होता है? वो होता है 360 अंश। सही कहा मैंने? तो अब मुझे ये बताइए कि अगर हम बात करें प्रत्येक बाह्य कोण की, किसकी बात करें? प्रत्येक बाह्य कोण की, तो वो कितना हो जाएगा मुझे बताइए? प्रत्येक बाह्य कोण हो जाएगा ना 360 अंश बटा जो हमने भुजा मानी है ना, क्या n, यही हो जाएगा। तो अब मुझे बताइए कि n का जो मान है पहले नंबर पे, a पे कितना दिया है? 9 दिया है, है ना? तो 360 बटे n की जगह कितना आ जाएगा? 9 आ जाएगा, है ना? आप जानते हैं नौ एकम नौ, नौ चौक छत्तीस, तो ये हो जाएगा 40 अंश। स्पष्ट है? तो ये 40 हो गया, है ना? तो प्रत्येक बाह्य कोण की माप कितनी हो जाएगी? 40 हो जाएगी, अगर भुजाएं कितनी है? 9 है तो। ठीक है, तो ये हो गया, सरलता से प्राप्त हो गया हमें। अब इसके बाद में हम बी वाले पे आते हैं। बी वाला क्या था? 15 भुजाएं हो, है ना? तो अब ठीक है, हम यहाँ पे भी यही करेंगे, माना भुजाएं बराबर n है, तो n का मान कितना दिया है? n का मान दिया हुआ है इसमें 15। सही कहा मैंने, n का मान 15 दिया है। अब अगर n का मान 15 है तो फिर आपको वही लिखना पड़ेगा कि बहुभुज के बाह्य कोणों का योग बराबर 360 अंश। तो प्रत्येक बाह्य कोण की माप कितनी हो जाएगी? 360 बटा एन, यानी 360 बटा एन का मान कितना दिया है? 15, है ना? तो बराबर से कितना आ जाएगा? 240। तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्रत्येक कोण की माप जो है वो कितनी हो जाएगी? 240 अंश। 240 है ना, ये हो जाएगा आपका यहाँ पे। ठीक है, क्या कर रहा हूँ मैं, 240 कैसे होगा? 24 होगा, है ना, 24, 24 अंश। ठीक है, ये आप ध्यान में रखेंगे। ठीक है, 24 अंश आपका यहाँ पे उत्तर हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक 3 की।
ठीक, क्या है प्रश्न क्रमांक तीन? एक समबहुभुज की कितनी भुजाएं होंगी यदि एक बाह्य कोण की माप 24 अंश हो? एक बाह्य कोण की माप कितनी है? 24 अंश है। तो क्या बताना है हमें कि ये जो समबहुभुज है इसकी कितनी भुजाएं होंगी। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको ऐसा नहीं लगता कि ये जो है ये बी वाले का ही उल्टा प्रश्न दे दिया है। खैर हम इसे हल करते हैं क्योंकि इसका भी उत्तर हमारा कितना आया 24, तो कितनी भुजाएं थी 15। चलिए तीसरे को हल करते हैं। एक समबहुभुज की कितनी भुजाएं होंगी यदि एक बाह्य कोण की माप 24 हो, ये भी हमें ज्ञात करते तो आना ही चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे भी हम यही करेंगे कि हमने मान लिया, मान लिया कि, मान लिया कि जो भुजाएं हैं, कुल भुजाएं हैं, उनको हम n से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, तो n का मान कैसे निकालना होगा हमें, n का अगर मान निकालना हो कुल भुजाओं का तो कैसे निकालेंगे कि समबहुभुज जो होता है हमारे पास में, समबहुभुज जो है हमारे पास में, इसके बाह्य कोण जो होते हैं, कौन से कोण, बाह्य कोण है ना, तो इसके बाह्य कोणों का कुल योग, बाह्य कोणों का कुल योग और इसके बटे में जो है आ जाएगा क्या, इसके बटे में आ जाएगा प्रत्येक बाह्य कोण की माप। ठीक, तो अब क्या हो जाएगा, n बराबर से 360 बाह्य कोणों का कुल योग हो गया और बटे प्रत्येक कोण की माप कितनी दी है, 24 अंश, यही दी है। तो इसको काट देंगे, कट जाएगा ये, है ना, 360 से 24 में भाग दे देंगे तो 15 बार में जाएगा। तो n का जो मान है वो क्या हो गया, 15। ठीक, तो ये हो गया हमारा तीसरा हल। तो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा कि अतः एक समभुज बहुभुज समबहुभुज की 15 भुजाएं होंगी। ठीक है, इस समबहुभुज की कितनी भुजाएं होंगी, 15 भुजाएं होंगी। आप यहाँ पे ऐसा लिख दीजिएगा। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रश्न क्रमांक तीन के बाद प्रश्न क्रमांक चार की। ठीक है, तो प्रश्न क्रमांक चार में क्या दिया है, एक समबहुभुज की भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए यदि इसका प्रत्येक अंतःकोण 165 अंश का है। ठीक है, मैंने मान लिया। अब हम इसे कैसे हल करेंगे, देखिए हमें भुजाओं की जो संख्या दी हुई है, क्या दी है, भुजाओं की जो संख्या दी हुई है, हमने उसे मान लिया भुजाओं की संख्या बराबर एन है, ठीक है, एन है, ठीक। अब हमें क्या करना है, प्रत्येक जो हमें क्वेश्चन में दिया है, प्रश्न में दिया है, प्रत्येक का जो अंतःकोण है वो कितना है, 165 है। तो अब मुझे बताइए, हमें जो सूत्र पता है वो तो बाह्य कोण से ज्ञात होगा, है ना। तो प्रत्येक अगर हमें बाह्य कोण निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, बाह्य कोण कैसे निकालते हैं, 180 में से हम घटा देते हैं अंतःकोण को, अंतःकोण को घटा देंगे तो 180 से अंतःकोण घट जाएगा तो हमें बाह्य कोण प्राप्त हो जाएगा। तो 180 और अंतःकोण का मान कितना दिया हुआ है बताइए, प्रश्न में 165 अंश, यही दिया है ना। चलिए तो 180 से 165 घटा दीजिए, कितना बचेगा, 10 में से 5 गया 5, 7 में से 6 गया 1, 1 में से 1 गया 0, यानी 15 अंश। ये हमारा हो गया क्या, प्रत्येक बाह्य कोण का मान 15 हो गया। अच्छा अब मुझे बताइए, अगर हमें n निकालना हो तो उसका सूत्र क्या होता है, समबहुभुज। हमने अभी पहले किया था, आपको याद होगा, है ना, ये बिल्कुल याद कर लीजिएगा आप, सम बहुभुज याद क्या, ये तो बिल्कुल समझने वाली बात है, है ना। समबहुभुज के बाह्य कोणों का योग बटे क्या आ जाएगा बताइए, बटे क्या आ जाएगा, बटे आ जाना चाहिए प्रत्येक बाह्य कोण आ जाएगा ना ये। अच्छा अब ये आ गया। अब बताइए तो मान रख दें, प्रत्येक समबाहुभुज के बाह्य कोणों का योग कितना होता है, 360 अंश, और प्रत्येक बाह्य कोण हमारा कितना आया 15, तो यहाँ 15 लिख दीजिए। अब उत्तर कितना आ जाएगा बताइए, 24 आ गया। देखिए वही बात हो गई है ना, 24 ही आ गया। तो अब हमें यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि अतः, अतः सम बहुभुज, बहुभुज के भुजाओं, भुजाओं की संख्या 24 है, और ये आपका जो है वो उत्तर हो जाएगा। स्पष्ट है, इस तरह से आपको जो है ये हल करना है। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक 5 की। क्या है प्रश्न क्रमांक 5? क्या यह समबहुभुज संभव है जिसके प्रत्येक बाह्य कोण की माप 22 अंश हो? क्या ऐसा समबहुभुज संभव है जिसके प्रत्येक बाह्य कोण की माप कितनी है, 22 अंश है? चलिए देखते हैं कैसे हल होगा। पहले ए वाला, पांचवे का ए, मुझे बताइए एन बराबर से क्या होता है? हमने मान लिया कि भुज, सभी भुजाओं की संख्या एन है, तो एन बराबर से क्या हो जाएगा? एक बहुभुज के बाह्य कोणों का योग, है ना, एक बहुभुज के बाह्य कोणों का योग और इसके बटे में क्या आ जाएगा? प्रत्येक बाह्य कोण की माप, यही आएगा ना। हमने अभी इसके पिछले प्रश्न में भी यही लिखा था ना, प्रत्येक बाह्य कोण की माप, यही है। चलिए मान रख देते हैं कि भाई एक बहुभुज के बाह्य कोणों का योग तो कितना हो जाएगा? 360 अंश, ठीक है। प्रत्येक कोण की माप कितनी दी है प्रश्न में? 22 अंश दी है। तो अब आप मुझे एक बात बताइए, क्या 360 में 22 का पूरा पूरा भाग चला जाएगा? नहीं जाएगा ना, 22 का पूरा पूरा भाग 360 में नहीं जाएगा। तो जब इसका भाग इसमें पूरा पूरा ही नहीं जाएगा, कितना जाएगा? चलिए देखे देख लेते हैं। ये लिख दिया 360 और 22, 22 एकम 22, 36 में से जब 22 चले जाएंगे तो कितना बचेगा? 6 में से 2 गए 4 बचा, 3 में से 2 गए 1 बचा और ये शून्य उतार दिया, आ गया 140। अब आप भाग देंगे तो बाईस दूनी चौवालीस, बाईस तिया छाछठ, है ना, बाईस चौक अट्ठासी और छः बार में लगभग चला जाएगा, ठीक है। फिर दशमलव लगाना पड़ेगा। तो कुल मिला के ये जो है भाग नहीं जा रहा है, उत्तर जो है आपका आ रहा है सोलह दशमलव कुछ दो तीन आएगा, तीन कुछ कुछ इस तरह से आएगा। तो पूरा भाग नहीं जा रहा है। तो अब आप यहाँ पे ये समझ जाइएगा कि जब पूरा भाग नहीं जा रहा है तो इसका जवाब जो है वो नहीं में आएगा। तो क्या यह समबहुभुज संभव है? तो आप लिख दीजिएगा नहीं। जवाब में लिखिएगा क्योंकि, क्योंकि 360 अंश में 22 अंश का भाग नहीं जाता ना। इसको और अच्छे से इस तरह से लिख सकते हैं हम। किस तरह से लिख सकते हैं? लिख सकते हैं कि भाग नहीं जाता पूर्ण रूप से, है ना, ऐसा लिख दीजिए, पूर्ण रूप से भाग नहीं जाता, ठीक है। इसकी या ऐसा भी लिख सकते हैं कि बाईस से तीन सौ साठ जो है वो विभाजित नहीं होती। इसके बाद में अब बी वाले पे आते हैं। बी वाला क्या है? क्या यह किसी समबहुभुज का अंतःकोण हो सकता है, और अगर है तो क्यों? तो आपको यहाँ पे भी यही लिखना पड़ेगा कि विभाज्य नहीं है और n बराबर से 360 बटे, अब मुझे एक बात बताइएगा आप यहाँ पे ध्यान से कि आ, हमें कितना दिया है, 22 अंश ना, तो 22 अंश क्या है मुझे बताइए। ये 22 अंश जो दिया हुआ है ये हमें अगर इसका बाह्य कोण ज्ञात करना हो तो कैसे ज्ञात करेंगे? पहले तो यही ज्ञात कर लेते हैं, बाह्य कोण किस तरह से ज्ञात होगा। एक रैखिक युग्म है ना, ये ये एक रैखिक युग्म है, तो रैखिक युग्म में अगर 22 अंश अंतःकोण है तो 180 पूरा है, तो इसमें से ये 22 को आप घटा देंगे ये वाले को, तो ये वाला आ जाएगा, बाह्य कोण प्राप्त हो जाएगा हमें, है ना। तो हमें यही लिखना पड़ेगा ना, यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, बराबर से 180 ऋण अंतःकोण। ठीक, तो अब आप मुझे बताइए 180 में से आप 22 घटा देंगे तो कितना आएगा, 158 आएगा। यही चीज़ आपको यहाँ पे भी बतानी है, 158 से भाग दीजिए आप यहाँ पे, क्या पूरा पूरा जाएगा? नहीं जाएगा, है ना, दो दशमलव कुछ आएगा। तो यहाँ पे भी यही जवाब हो जाएगा कि नहीं, क्योंकि 360 जो है वो एक सौ अट्ठावन से विभाज्य नहीं है। तो यही जवाब आपको यहाँ पे भी देना होगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका कौन सा प्रश्न क्रमांक पाँच का उत्तर हो गया। इसके बाद में अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रश्न क्रमांक छः की। क्या है प्रश्न क्रमांक छः बताइए। प्रश्न क्रमांक छः में दिया है किसी समबहुभुज में कम से कम कितने अंश का अंतःकोण संभव है और क्यों। सबसे पहले प्रश्न को ध्यान से समझिए। कोई एक समबहुभुज है, है ना। अब हमसे ये पूछा जा रहा है कि उसमें कम से कम कितने अंश का अंतःकोण संभव है। तो मुझे एक बात बताइए कि जिस तरह से बाह्य कोणों का योग कितना होता है, 360 होता है, तो सभी अंतःकोणों का योग कितना होता है बताइए। अंतःकोणों का जो योग है वो कितना होता है, एक बताइए मुझे समबहुभुज में जो अंतःकोण है उनका योग कितना होगा। तो मान लीजिए कि एक त्रिभुज है, ठीक है, एक समबाहु त्रिभुज ले लिया हमने। समबाहु त्रिभुज में अंतः कोणों का योग बराबर कितना हो जाता है, 180 अंश। ठीक है, तो भुजाएं कितनी हैं, भुजाओं की संख्या बराबर से कितना है, तीन है ना, भुजाओं की संख्या तीन है ना। तो मान लिया तीन है, तो जैसे x plus x plus x बराबर 180 अंश हो जाएगा, है ना। तो तीन एक्स बराबर 180 अंश, तो x का मान कितना आ जाएगा, 180 बटा तीन, यानी ये हो जाएगा 60 अंश। तो x बराबर से 60 अंश ये हमारा उत्तर आ गया। ठीक है कि 60 अंश जो है कम से कम एक कोण 60 अंश का यहाँ पे होगा। तो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा कि अतः समबाहु त्रिभुज में कम से कम आपको लिखना पड़ेगा साठ अंश का अंतः कोण संभव है। इस तरह से आप यहाँ पे लिख दीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद में दूसरा क्या है, किसी समबहुभुज में अधिक से अधिक कितने अंश का बाह्य कोण संभव है। तो अब देखिए यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप लिख के बताता हूँ कि इसको आप कैसे हल करेंगे। सबसे पहले तो ये मुझे बताइएगा कि प्रत्येक अंतःकोण और बाह्य कोण को अगर आप जोड़ देंगे तो एक सौ अस्सी आएगा, है ना। तो अंतःकोण धन बाह्य कोण, प्रत्येक की बात कर रहा हूं, बराबर से कितना हो जाता है, एक सौ अस्सी अंश हो जाता है, ठीक है। ये यहाँ पे बात स्पष्ट रूप से समझ में आ गई। अब बी वाला देखिए पूछ क्या रहा है, किसी समबहुभुज में अधिक से अधिक कितने अंश का बाह्य कोण संभव है, अधिक से अधिक बाह्य कोण बताना है। अब आप मुझे बताइए कि कम से कम अंतःकोण कितना है, साठ है, है ना। तो अधिक से अधिक कितना होगा, बराबर से एक सौ अस्सी होता है, तो कम से कम जो अंतःकोण है उसकी संख्या साठ अंश मान लो, है ना। और अधिक से अधिक बाह्य कोण को आप कुछ भी मान लीजिए, मान लीजिए वाई मान लिया हमने, ठीक है, तो बराबर से एक सौ अस्सी अंश हो गया। तो y बराबर से क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी ऋण साठ, तो कितना आ जाएगा y बराबर से, y का मान आ जाएगा एक सौ अस्सी में से साठ घटा देंगे तो एक सौ बीस अंश आ जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि अतः किसी प्रश्न में जो लिखा हुआ है, किसी समबहुभुज में, समबहुभुज में बाह्य कोण अधिक से अधिक 120 अंश का संभव है, ठीक है। ये हो गया आपका बी वाले का उत्तर, ठीक है। और मेरे ख्याल से यही अंतिम प्रश्न था। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो में ये जो प्रश्नावली है बहुत अच्छे समझ में आ गई होगी। तीन दशमलव दो इसी तरह से हमें हल करना था स्टेप बाय स्टेप। देखिए गणित जो है ना वो बहुत ही सुंदर दिखना चाहिए, खूबसूरत दिखना चाहिए, स्टेप बाय स्टेप हमें हल करना चाहिए ताकि हर स्टेप पे जो अंक है वो हमें प्राप्त हो सके अच्छे से, है ना, पूरे अंक हमें मिले। गणित ही एक ऐसा विषय है जिसमें हम संपूर्ण अंक प्राप्त कर सकते हैं, पूर्ण अंक प्राप्त कर सकते हैं। जितने अंक का पेपर होता है उतने पूरे अंक हमें मिल जाते हैं, ठीक है, मिल सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर समझ में आया होगा। आप ज़रूर इसकी लिंक को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों, साथियों, मित्रों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को और समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी मेरी फिर आपसे जल्दी मुलाकात होगी अगली नई जानकारी के साथ, नई प्रश्नावली के साथ, नए वीडियो में। और तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।